नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम RPSC RAS 2023 exam के बारे में बात करने वाले हैं। डिटेल में चर्चा करेंगे कि कल जो RPSC RAS Pre 2023 का एग्ज़ाम हुआ है उसका लेवल क्या रहा, Cut Off मार्क्स क्या रह सकती है आपकी एक्सपेक्टेड Cut Off, इसके अलावा Result कब तक जारी हो सकता है, क्योंकि जिस प्रकार से RPSC ने तेज़ी दिखाई है और एग्ज़ाम के दिन ही रात में RPSC ने Answer Key जारी कर दी, तो इस तेज़ी को देखते हुए आइडिया लगाया जा सकता है और हमारे पास जो जानकारी है उसके अकॉर्डिंग आपका Result कब तक आएगा उसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। तो सबसे पहले दोस्तों शुरू करते हैं कि जो कल RPSC RAS Pre 2023 का एग्ज़ाम हुआ है उसमें उपस्थिति कितनी रही। तो आप देख सकते हैं ये राजस्थान पत्रिका की न्यूज़ है, चार दशमलव पाँच सात लाख यानी लगभग साढ़े चार लाख अभ्यर्थियों ने आजमाई किस्मत, इतने अभ्यर्थी उपस्थित हुए एग्ज़ाम में। टोटल रजिस्टर्ड जो अभ्यर्थी थे वो थे छः दशमलव छः नौ, लगभग पौने सात लाख, उसमें से लगभग पौने पाँच लाख साढ़े चार लाख के आसपास कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया, यानी कि पैंसठ दशमलव सात एक प्रतिशत उपस्थिति रही है। तो इस बार पिछली बार की तुलना में काफ़ी अच्छी उपस्थिति रही है। इस बार फॉर्म भी आपके फ्री थे इसलिए भी ये नंबर बढ़ा है। तो इस बढ़े हुए नंबर को देखने, देख करके चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों बात कर सक करते हैं कि जो RPSC ने कल Answer Key जारी की है उसमें कुछ एक क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर्स RPSC ने डाउटफुल दिए हैं। तो आज से यानी कि 2 अक्टूबर से लेके 4 अक्टूबर तक 3 दिन का समय आपको दिया है, आप RPSC की Answer Key के खिलाफ आपत्तियां दर्ज करा सकते हो क्वेश्चंस को लेकर के। तो आज, कल और परसों 3 दिन का समय है। जो भी आपको ऑनलाइन ऑफलाइन ऑथेंटिक कोई सोर्स मिले किसी कोचिंग से कहीं से भी, तो आप ज़रूर उन क्वेश्चनों पर आपत्ति लगाएं, किसी के भरोसे ना बैठा रहे कि कोई ना कोई आपत्ति लगा देगा। तो 3 दिन का समय है, आप निश्चित तौर पे आपत्तियां लगाएं। एक क्वेश्चन से आप Cut Off क्लियर कर सकते हैं। अगर एक क्वेश्चन आपका आपत्ति लगाने से सही हो जाए तो आप Cut Off में आ सकते हैं और एक क्वेश्चन अगर रह जाए तो आप बाहर भी हो सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि वो कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जिन पे आप आपत्तियां दर्ज करा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो क्वेश्चन नंबर 37 है आपका। ये क्वेश्चन नंबर 37 आपका RPSC ने जो जारी किया है जो मॉडल प्रश्न पत्र, उसका क्वेश्चन नंबर 37 है। आपके कुछ अलग हो सकता है इसका नंबर। तो ये क्वेश्चन है कि कोई भूखा ना सोए, ये कौन सी योजना का नारा है। तो आप कहीं पे भी सरकारी वेबसाइट पे जाकर के देख लें, सरकारी जो इंदिरा रसोई बनी हुई है वहाँ पर भी देख सकते हैं और जितने भी बुक्स वगैरह गाइड्स वगैरह में भी देख सकते हैं। ऑथेंटिक सोर्स इसका इंदिरा रसोई की जो वेबसाइट है, सरकारी वेबसाइट है, उन पर जाकर के आप देख सकते हैं। इसका जो स्लोगन है कोई भूखा ना सोए इंदिरा रसोई का है, जबकि RPSC ने इसका आंसर दिया है अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना, जो अभी एक फूड पैकेट सरकार की ओर से दिया गया था। तो तो इसका सही आंसर इंदिरा रसोई योजना होना चाहिए। बाकी अन्न फोन फूड पैकेट योजना का जो बैग है उस पर भी कहीं कहीं ये ऐसा लिखा हुआ है, कोई भूखा ना सोए ऐसा कुछ लिखा हुआ उन पे भी देखा जा सकता है। लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट पे आप देख सकते हैं इंदिरा रसोई योजना में ये नारा लिखा हुआ है, कोई भूखा ना सोए। तो इस पर आपको आपत्ति जरूर दर्ज करानी चाहिए। बाकी इसको हो सकता है RPSC आपत्ति दर्ज करवाने के बाद में इसको डिलीट कर दे क्वेश्चन को, पॉसिबल है। दूसरा क्वेश्चन अगर आप देखें तो ये इसी का कंटिन्यूस में 38 नंबर क्वेश्चन है मॉडल पेपर का। इसमें दिया मानवाधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम 2006 के प्रावधानों के अनुसार आयोग में एक अध्यक्ष चार सदस्य होने चाहिए। ये बिल्कुल सही बात है। आप किसी भी बुक में और मानवाधिकार आयोग की वेबसाइट पर जाकर के भी ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। वर्तमान में न्यायमूर्ति गोपाल कृष्ण व्यास इसके अध्यक्ष हैं और ये भी एकदम राइट है, जबकि RPSC ने फोर्थ इसका आंसर दिया है, यानी केवल फर्स्ट स्टेटमेंट सही है जो कि गलत है होना चाहिए हमारे हिसाब से। इसमें अभी जो न्यायमूर्ति गोपाल कृष्ण व्यास ही इसके अध्यक्ष हैं, तो ये ऑप्शन सेकंड इसका सही होना चाहिए, तो इस पर भी आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है रीजनिंग का। तो दोस्तों ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, ये निश्चित तौर पे डिलीट होना चाहिए या तो या फिर इसमें RPSC को उत्तर चेंज करना चाहिए या इसमें बोनस देना चाहिए, क्योंकि इसमें क्वेश्चन में दिया है कि एक दर्पण के सामने जो अंग्रेजी वर्णमाला के व्यंजन हैं उनके अगर प्रतिबिंब देखे जाएँ तो उनमें से कितने ऐसे अंग्रेजी वर्णमाला के वर्ण हैं जो कि मिरर इमेज उनकी सेम वैसी ही दिखे। जैसे आपका ए है, अगर इसका मिरर इमेज देखें तो आप देखो ए ही बनेगा। इसी तरीके से अगर आप कोई और अल्फ़ाबेट लेवें, जैसे कि आपने लिया एच, तो एच का अगर आप मिरर इमेज देखेंगे तो एच जैसा ही बनेगा। तो इस तरह से अगर आप काउंट करेंगे तो ये टोटल दस होते हैं। अगर साइड में अगर आप मिरर को रखते हैं, आप किसी अल्फ़ाबेट के साइड में अगर रखते हैं, जैसे कि ओ है, अगर साइड में आप मिरर रखते हैं तो इस तरीके से अगर आप इनके प्रतिबिंब या मिरर इमेज देखेंगे तो ऐसे टोटल दस आएंगे। अगर वाई को अगर आप काउंट करते हैं, जिस तरह से पेपर में वाई छपा हुआ है इस तरह से अगर वाई को काउंट करते हैं तो ग्यारह हो जाते हैं, तो ग्यारह ऑप्शन में है। और अगर वाई को काउंट नहीं करते हैं मान लो, तो आपके जो टोटल ऐसे अल्फ़ाबेट हैं वो दस होते हैं, दस यहाँ ऑप्शन में नहीं है, तो इसका आंसर ग्यारह होना चाहिए अगर वाई को काउंट किया तो। दूसरा, अगर इन्होंने जो वाटर इमेज है उसको नीचे की तरफ रखा है, जैसे कि बी वर्ड है, अब वाटर इमेज की तरह अगर लिया है दर्पण को, हालांकि इसमें मेंशन नहीं किया है कहीं पे कि दर्पण कहाँ है, तो अगर दर्पण नहीं दिया हुआ है तो जनरली हम इधर ही मानते हैं साइड व्यू में, लेकिन इस तरीके से आप देखोगे तो ये बी बी का जो व्यू बनेगा वो कुछ इस प्रकार से ही बनेगा, यानी बी बी जैसा ही दिखेगा अगर आप नीचे दर्पण को रखते हो, वाटर इमेज की तरह अगर मान के चलते हो। और इसी तरीके से अगर आप कोई दूसरा अल्फ़ाबेट अगर लेते हो, मान लेते हैं कि ये पूरा मिरर इमेज है, तो यहाँ पर आपने सी लिया तो इस सी का भी जो अगर नीचे की तरह दर्पण है तो ऐसा ही बनेगा वाटर इमेज की तरह। और अगर आपने ई लिया मान लो तो ई का भी ऐसा ही बनेगा, ऐसे ही एच का, ऐसे ही आई का, ऐसे ही आपका बनेगा। बी का आपका पहले बन चुका है, B C E H I K का अगर आप देखोगे तो के का भी ऐसा ही बनेगा, के हो गया आपका। इसके अलावा एम का तो उल्टा बनेगा, एन ओ का बनेगा और पी क्यू आर एस का नहीं बनेगा, टी का भी उल्टा बनेगा, यू वी डब्ल्यू इन सब का उल्टा बनेगा, एक्स का बनेगा एक, ठीक है, वाई जेड का बनेगा नहीं। तो इनको अगर आप काउंट करते हो तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो इस तरीके से अगर आप काउंट करते हो तब RPSC का जो आंसर है सेवन वो सही हो सकता है। लेकिन RPSC ने यहाँ कहीं मेंशन नहीं किया। जनरली हम मिरर को साइड व्यू में मानते हैं, तो ये हिसाब से प्रश्न या तो डिलीट होना चाहिए या फिर फिर इसको इस तरीके से हम मान सकते हैं। तो इस पर भी आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करते हैं कि Cut Off क्या रहेगी। उससे पहले हम बात करते हैं कि Result आपका कब तक आएगा। दोस्तों Result की अगर बात करें तो दोस्तों जिस तरीके से आपने देखा कि एक अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम हुआ, एक अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम हुआ और एक अक्टूबर को ही आपकी Answer Key जारी हो गई, ठीक है। आयोग ये चाहता है कि जैसे ही आचार संहिता चुनावों की लगे उससे पहले पहले प्रक्रिया पूरी की जाए। तो आचार संहिता लगभग आपकी छः अक्टूबर को लगने वाली है, तो इसलिए उससे पहले पहले आपसे आपत्तियां मंगा ली गई है चार अक्टूबर तक, और उसका निस्तारण मुझे ये लगता है कि जल्द से जल्द आयोग करेगा। आपत्तियां किस अनुपात में मिलती है तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको आपत्तियां लगानी चाहिए, क्योंकि इसमें क्वेश्चंस गड़बड़ मिले हैं कुछ, इनके अलावा भी कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं। तो छः अक्टूबर से पहले आयोग की कोशिश रहेगी, लेकिन छः अक्टूबर तो हो नहीं पाएगा, तो दस अक्टूबर तक आपत्तियां जो है आपका उनका निस्तारण हो सकता है और पंद्रह अक्टूबर से पहले पहले आपका जो है वो Result जारी हो सकता है RAS Pre का। तो दोस्तों पंद्रह अक्टूबर वो तारीख है जिससे पहले पहले आपका Result RAS Pre का जारी हो जाएगा। और ये हमारे पास सूत्रों के हवाले से आप कह सकते हैं, हमारे जो सोर्सेज हैं RPSC में उनके थ्रू हमें ये जानकारी मिली है कि RPSC की कोशिश तो जल्द से जल्द रहेगी, लेकिन पंद्रह अक्टूबर तक का समय लग जाएगा RAS Pre के Result के लिए। और आपके मेंस की जो डेट है उनका ऐलान भी जल्द होगा, और मेंस का जो आपका एग्ज़ाम है वो आपका लगभग फरवरी के माह में, फरवरी फर्स्ट वीक के आसपास आपका जो है मेंस का एग्ज़ाम जो है वो हो सकता है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखें। और उसके बाद में अगर इंटरव्यू की बात करें तो लगभग आपका जून के आसपास, जून जुलाई में आपका इंटरव्यू भी हो सकता है इस एग्ज़ाम का। तो उससे पहले तो दो दो हज़ार इक्कीस वाले इंटरव्यू तो चल ही रहे हैं, तो जल्द से जल्द होगी ये प्रक्रिया इस बार। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपकी कैटेगरी वाइज Cut Off क्या रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर हमने केवल जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनकी Cut Off बताई है। फीमेल कैंडिडेट्स की Cut Off हर एक कैटेगरी में डिफर कर सकती है, जैसे कि जनरल, E W S, O B C और एम बी सी कैटेगरी में लगभग पाँच से सात मार्क, पाँच से दस मार्क्स का डिफरेंस रह सकता है, मेल कैंडिडेट से कम रह सकती है। एस सी और एस टी में, एस सी में जो है फीमेल कैंडिडेट्स की Cut Off जो है वो पंद्रह मार्क्स के आसपास कम रह सकती है मेल से, और एसटी में जो Cut Off है ये और भी कम रह सकती है, लगभग बीस मार्क्स भी, बीस से पच्चीस मार्क्स कम रह सकती है मेल कैंडिडेट से अगर बात की जाए तो एसटी कैटेगरी की। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कैटेगरी वाइज Cut Off क्या रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जनरल कैटेगरी की Cut Off जो क्या रह सकती है वो पिचासी से लेके नब्बे मार्क्स, और जनरल टीएसपी की अगर बात करें टीएसपी एरिया की तो वो भी अस्सी से पिचासी के आसपास रह सकती है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो जनरल के बराबर रहेगी लगभग पिचासी से नब्बे के बीच में। और एससी कैटेगरी की अगर बात करें तो एससी की Cut Off रह सकती है पिचहत्तर से अस्सी के बीच। एससी टीएसपी की अगर बात करें तो वो भी लगभग पिचहत्तर से अस्सी के बीच। एसटी कैटेगरी की बात करें तो अस्सी से पिचासी के बीच एसटी कैटेगरी की रह सकती है। एसटी टीएसपी की अगर बात करें तो साठ से पैंसठ के बीच में रह सकती है। ओबीसी की अगर बात करें तो जनरल के बराबर पिचासी से नब्बे और एमबीसी की Cut Off भी पिचासी से नब्बे। इस बार दोस्तों ऐसा नहीं होगा कि जनरल की Cut Off पहले बढ़ा के दे दी जाए और बाद में जब Result जारी किया जाए तो फिर, फिर से बाद में कम करके जनरल के बराबर की जाए। तो इस बार जहाँ तक हमारे पास जानकारी है जनरल, ओबीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस इनकी Cut Off लगभग सेम रहेगी, कुछ पॉइंट्स में डिफरेंस रह सकता है। तो दोस्तों ये मैक्सिमम आप मान के चलें इससे ज़्यादा Cut Off नहीं जाने वाली है, क्योंकि कई जगह आपने देखा होगा कि ऐसा कहा जा रहा है कि पे, पेपर बहुत ही ईजी था या पेपर का लेवल कम था, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पेपर के क्वेश्चंस ज़रूर आपको देखे हुए लग रहे थे सारे, आपको ऐसे देखने में लग रहे थे कि इन सब का आंसर हमें आ रहा है, लेकिन जिस तरह से ऑप्शन सेट किए गए थे तो छोटी छोटी मिस्टेक्स आपसे हुई होगी। सिली मिस्टेक्स की वजह से आपके मार्क्स आपने चेक किया होगा कि आपने Answer Key मिलाई तब जाके रॉन्ग हो गए जो आप सही मान के चले थे। और कुछ सिली मिस्टेक्स इस बार जो फिफ्थ ऑप्शन भरने की वजह से भी कई कैंडिडेट्स के साथ हुआ है। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने कहा है कि फिफ्थ ऑप्शन भरने के वजह से कई बार हम फोर्थ ऑप्शन भर रहे थे तो फिफ्थ को भी फोर्थ की जगह फिफ्थ भर गया गलती से। तो इस तरह की सिली मिस्टेक्स हुई है क्योंकि ये फिफ्थ वाला ऑप्शन इस बार नया था तो इसको इसकी आदत नहीं रही। फिर उसके बाद कई अभ्यर्थी जो भर नहीं पाए फिफ्थ ऑप्शन, तो अगर दस परसेंट से ज़्यादा खाली छोड़ दिया तो वो वैसे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। और इसके जो माइनस मार्किंग जो इस फिफ्थ ऑप्शन को अगर नहीं भरा किसी ने खाली छोड़ा तो उस नेगेटिव मार्किंग की वजह से भी मार्क्स कम होंगे। दूसरा, कैंडिडेट्स जल्दबाजी में कई बार क्वेश्चंस को सही से रीड नहीं कर पाते हैं, मैच द कॉलम वाले क्वेश्चन उनमें भी सिली मिस्टेक्स हुई है अब की बार, क्योंकि ऑप्शन इस तरीके से सेट किए गए थे। और बहुत सारे जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस थे उनको भी इस तरीके से सेट किया गया था कि अभ्यर्थी कंफ्यूज होकर उनके गलत आंसर आते हुए भी रॉन्ग करके आ रहे थे। कुछ कुछ छोटी छोटी सिली मिस्टेक्स हुई हैं, रीजनिंग मैथ्स में भी छोटी छोटी सिली मिस्टेक्स हुई हैं। तो इन सबको देखते हुए जो Cut Off है बहुत ज़्यादा पिछली बार से ज़्यादा नहीं जाने वाली है, लगभग उसी के आसपास पिचासी से नब्बे के बीच जनरल Cut Off रहने वाली है। तो आप इसको मान के चलें और मेंस की तैयारी शुरू कर दें। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।